ये क्लास टेंथ Coordinate Geometry के Exercise 7.2 का फर्स्ट क्वेश्चन है। Find the coordinate of the points which divides line segment joining the points -1, 7 and 4, -3 in the ratio of 2 as to 3. अर्थात उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं -1, 7 और 4, -3 को मिलाने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन में विभाजित करता है।
मान लेते हैं कि यह एक पॉइंट ए है जिसका Coordinate माइनस एक सात है तथा यह एक पॉइंट बी है जिसका Coordinate फोर माइनस थ्री है। अब यह एक रेखाखंड है जो पॉइंट ए और पॉइंट बी को मिलाती है और यह एक बिंदु पी है जो इस रेखाखंड को दो अनुपात तीन में विभाजित करती है। तो हमें इस पी के Coordinate को ज्ञात करना है और हम जानते हैं कि अगर कोई पॉइंट ए जिसका Coordinate x one y one है तथा कोई पॉइंट बी जिसका Coordinate x two y two है को मिलाने वाली ये रेखाखंड को अगर कोई बिंदु पी एम वन और एम टू के अनुपात में डिवाइड करती है तो by use of Section Formula यानी कि विभाजन सूत्र के प्रयोग से इस पी के एक्स का जो Coordinate होगा वह हो जाएगा m two into x one plus m one into x two divide by m one plus m two और वाई का जो Coordinate होगा वो है m two into y one plus m one into y two divide by m one plus m two. तो इस क्वेश्चन में एक्स वन इक्वल्स टू हो जाएगा माइनस वन, वाई वन का वैल्यू होगा seven, x two equals to four और y two equals to minus three तथा एम वन का वैल्यू होगा टू और एम टू का वैल्यू हो जाएगा थ्री। अब इन सभी एक्स वन, वाई वन और एक्स टू, वाई टू का वैल्यू हम इस फॉर्मूला में पुट कर देंगे तो हमें एक्स और वाई का वैल्यू मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा three into minus one plus two into four divide by two plus three और वाई इक्वल्स टू होगा three into seven plus two into minus three divide by two plus three. अब यहाँ से एक्स का वैल्यू होगा minus three plus eight divide by five जो कि बराबर होगा फाइव डिवाइड बाई फाइव के जो कि बराबर होगा वन के और वाई का वैल्यू हो जाएगा ट्वेंटी वन माइनस छः डिवाइड बाई फाइव तथा ये इक्वल हो जाएगा पंद्रह डिवाइड बाई फाइव यानी इक्वल्स टू थ्री। यहाँ से हमें x और y का वैल्यू मिल गया। X का वैल्यू एक तथा y का वैल्यू तीन प्राप्त हुआ। इस तरह से हम क्वेश्चन में Section Formula का यूज़ करके x और y का वैल्यू ज्ञात कर लिया।